एस्सालम आलेकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम गट्स पॉट्स और यार्पंच्छन के बारे में बात करेंगे गट्स हम किसले इस्तिमाल करते हैं गट्स इसनी माल करते हैं फॉट्स और इसका सेंटेक्स क्या है ति प्लस प्लस में एक बहुत बड़ी रेंज के साथ input output function इस्तिमाल होते हैं और बहुत ज्यादा function है input और output हैंडल करने के लिए गर हम और यह सारे function जो है header pile में जो है डिपाइंग की गई है अगर हम जो भी function input और output के इस्तिमाल करते हैं तो उसका उस function का header pile हमें include करना पड़ेगा हमारे साथ यहाँ पर कुछ built-in function है built-in function के बारे में आपको एक वीडियो में upload करूंगा built-in function क्या होता है हमारे साथ यहाँ पर आम तोर पर जो function इस्तिमाल होते हैं हमने आप पर लिख करें get function इस्तिमाल होता है get stdio.h header pile है header pile का यह नाम है आपको यह hash include और वो bracket में बन करना पड़ेगा stdio.h इस तरह header pile लिकिंगे बाद में हम आप get function इस्तिमाल कर सकते हैं और यह function string के लिए हमें keyboard से जो string enter करते हैं तो वही के इस्तिमाल होता है इसा string यह catch कर सकता है enter दबाने तक जितने भी character हम लिखते हैं अगर इसमें space है symbol है कुछ भी है तो यह gets function वही save करता है string palm में और इसका syntax यह है gets हम लिखते हैं bracket में string variable name लिखते हैं मतलब हम एक string टाइब की variable define करते हैं और वह इस bracket के अंदर लिखते हैं तो यह gets function जो है screen को cache करता है input के लिए keyboard से input हम देते हैं और हमारे साथ screen जो है वह बागता में यह मतलब blank नहीं कहा और हम keyboard से जितना भी input देते हैं एंटर दबाने तक तो वह इस variable में हमने जो विरियेबल program में डिपाइन डिकलेर की होती है हम यहाँ पर लिखते हैं bracket के अंदर और वही विरियेबल gets gets function जो है हम keyboard में जो input देते हैं वह इस variable में save करता है और यह जो है सारे character stdin header पर जो है यह stdn के जरिये हम से character लेता है और string variable में save करता है जब तक के हम enter नहीं दबाते हैं यह line character जो है यह null character है और यह slash और zero के साथ लिखते हैं enter का अपना जो code है वह कुछ यूँ है पहले एक बेक्स्प्लेश है और zero है इसे null character कहते हैं हम जब enter लिखते हैं तो programming में compiler वह यही code समझता है बेक्स्प्लेश और zero यह end up file जब तक खतम नहीं होती मतलब file जब तक खतम नहीं होती तो get function जो यह character लेता है और यह end up file जो है यह file handling में इस्तिमाल होता है जब हम किसी file को कुछ लिखते हैं या किसी file से कुछ input लेना चाहते हैं वह हमारे साथ store होता है या database में से होता है है तो वही कोडिंग में इंशाला मैं आपको इसकी वीडियो भी अफ्लोट करूंगा आपको वह समझ आ जाएगा किस तरह इंपुट लेते हैं मेरा एक वीडियो है है फाइल को हम लिखते किस तरह है उसका नाम यह हाव तो राइट टीक्स्टी फाइल एंसी प्लस प्लस आप वह भी देख सकते हैं तो आपको थोड़ा दिर तोड़ा कुछ तोड़ा समझ आ जाएगा कि यह होता किस तरह है हमारे साथ यहाँपने एक एक्जामपल है गेट पर हम है इसका मतलब यह है और mile कली में के अंग्धर से हमारा शुरू होता है , बहुत है ही एंट्र्योर्फ फल्ड्रेस यहाद पर हमरे साथ और पूड्ड आएगा और ग्यर्स पॉंट्चन जो है टैस्ट as तोolde संक्ट रेगा अब फुट्स फंक्षन की बाह है फुट्स फंक्शन हमारे साथ जो स्ट्रिंग होता है प्रोग्राम के अंदर हमने स्ट्रिंग की होती है वह एडवान्स में पता होता है तर Аnd Jeans में बहुत स्क्रिंग आता है शाये इसका लिंग जो है वह बड़ा हो पता नहीं है पुट्स में और स्ट्रिंग में क्या फिर्स के अंदर हम टाउच आपकिंगे ह्म आपकंथंग लिगते हैं वहीं अनिके होuna होता है ब्रिकट के अंदर यह विरियेबल नेम होता है और वही वरियेबल जो है एक कांस्टेंट के बराबर होती है इसकी विरियो एक स्ट्रिंग होती है और वही स्ट्रिंग हमारे साथ स्क्रीन पर होता है हमारे साथ यहाँ पर एक आप यहाँ पर हमने कर्वक्टेटे से स्ट्रीयर डिपांड की है इसमें 100 करेक्टर तक विविव आती है से अगर यह हम पुट्स में लिखें अंदर तो दोनों एक ही चीज है गिर्स जो है यह विरियेबल हमारे हमसे एन्फुट लेगा एक स्ट्रिंग जो हम एंटर कहेंगे और स्ट्रिंग स्क्रीन पेंटर लिए इस्ट्रइए deeper दिश्प्य। जो है वही स्ट्रिंग जो गिर्स में लिए स्ट्रेंग ऑट्पुट करेंगा मिसाल के तोर पर हमने यहां पर hello world लिग का तो you enter hello world इस तरह नजर आएगा स्क्रीन पर output इस तरह देगा आप getch function हम किसे इस्तिमाल करते हैं getch जो है यह screen को इंतिजार करने देता है console screen को वो तब तक हमारे सामने से नहीं जाता है जब तक हम कोई character या कोई की press नहीं करते हैं और यह screen पर कोई eco मतलब screen पर वही character नहीं display करता कुछ और display नहीं करता बस console screen जो है वह हमारे screen से जाता है लेकिन इस के जो की stroke हम हम जो की first करते हैं वही video इसमें से होती है वह हम इस तरह मतलब दिकार लेते हैं बाद में इसका में एक प्रोग्राम लिख्या है कि getCH में हम जो की प्रेस करते हैं वह हम एक variable के या एक character के बराबर लेते है getCH function तो ही character में इसका जो value है वह से होता है यह function खुद वही value save नहीं कर सकता लेकिन अगर हम यह function किसी character के बराबर ले ले तो मतलब इसका value जो है यह expansion का कमी है कि एक character जो है यह key जो हम press करें तो यह वही तक यह screen catch करता है लेकिन अगर हम expansion को एक character के बराबर ले ले तो जो की हम press करते हैं वही को की को यह यह वही character को यह वही key assign करेंगा मतलब आप एक्जाम पर से समझ जाएंगे किस तरह होता है getCH function का यहाँ पर हमने एक program example लिए character switch हमने दिया है cout press any key हमारे साथ screen पर इस तरह आएगा press any key हम एक key enter करेंगे तो अब getCH function जो है यह key के लिए यहाँ पर right to left side program execute होता है आप इस phone को खोर से दे कि getCH function हमसे key enter करेंगा हमारे screen को वेट करेंगा कि जब तक हम कोई key press नहीं करते हैं और जो key हम press करते हैं वो getCH में save हो गई अब यह getCH function में खुद कोई इस तरह का code नहीं है कि यह वही e को करें हमारे साथ screen पर display करें लेकिन वही की इसमें save हो गई तो यह key CH के बराबर हमने की मतलब CH को getCH का video assign की getCH का value अपना कुछ video नहीं है जो की हम प्रेस करते हैं वही वीडियो के CH में से होती है और वही करेक्टर होती है कि हर एक की जो है वह एक करेक्टर है सिया उतने यूप्रेस येज येज की वीडियो हमें screen पर नज़र आएगी मिसाल के तोर पर हम दिए हैं तो दिक्क्राइब प्रेस इनकी की इस हमने इंटर की यूप्रेस एस इंश्याला हमारा निक्स टापिक होगा escape sequence इस अगर आपको हमाली वीडियो पसंद आई है तो सब्क्राइब करना मत भूदिए जिस सब्क्राइब करें अगर आपको कोई प्राब्लम है तो कमेंड भी करें और लाइफ भी करें हमारे व